हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Hello friends, आज हम Double Layer Bell Sleeves बनाने वाले हैं। इसके लिए हमने ये चिकन का फैब्रिक लिया है और अब हम सबसे पहले इसमें ऊपर की स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले कपड़े को फोर लेयर फोल्ड कर लेंगे। कपड़े को फोर लेयर फोल्ड करने के बाद अब हम स्लीव्स की लंबाई नापेंगे। तो स्लीव्स की लंबाई हम यहाँ पर रखेंगे 11 इंच। तो 11 इंच में हम एक इंच मार्जिन का ऐड करेंगे और 12 इंच पर निशान लगाएंगे। फिर जो खुला वाला भाग है वहाँ से हम साढ़े तीन इंच पर एक निशान और लगाएंगे और फिर चौड़ाई हमने ली है 9 इंच। तो 9 के आधे साढ़े चार इंच पर एक निशान लगाएंगे और फिर तिरछी लाइन खींचेंगे। सेंटर वाले हिस्से पर गोलाई में शेप देते हुए आस्तीन का शेप देंगे और फिर नीचे वाले हिस्से पर फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो आस्तीन की फिटिंग है 11 इंच, तो 11 का आधा साढ़े पाँच और साढ़े पाँच में डेढ़ इंच मार्जिन का लेंगे तो 7 इंच पर निशान लगाएंगे। और अब हम इस स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। ऊपर से स्लीव्स की कटिंग करने के बाद अब हम नीचे के घेर की कटिंग करेंगे। तो पहले हम छोटी फ्रिल की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए हम कपड़े को फोर लेयर फोल्ड कर लेंगे। सबसे पहले हम फिटिंग की गोलाई का निशान लगाएंगे। तो फिटिंग है 7 इंच, तो 7 का आधा साढ़े तीन इंच, तो साढ़े तीन इंच पर निशान लगाते हुए गोलाई में शेप देंगे। यहाँ पर लंबाई कॉर्नर से नापते हैं। अब हम फ्रिल की लंबाई रखेंगे साढ़े पाँच इंच, तो साढ़े पाँच इंच लंबाई नाप कर कॉर्नर पर इंच टेप को रख कर वहाँ से लंबाई नापते हुए गोलाई में शेप देंगे। अब इस गोलाई से उस गोलाई के बीच की लंबाई हमारी मेन लंबाई है, लेकिन जब हम गोलाई देते हैं तो हमें इंच टेप को कॉर्नर पर रखना पड़ता है और जो भी लंबाई आती है उसे नापना पड़ता है। जैसे कि अब हमने यहाँ पर कॉर्नर पर इंच टेप को रखा, टोटल लंबाई आई थी 9 इंच, तो हमने 9-9 इंच पर निशान लगाकर ही गोलाई में शेप दिया। अब हम बड़ी वाली फ्रिल की कटिंग करेंगे। तो बड़ी वाली फ्रिल की कटिंग करने के लिए हम कपड़े को फिर से फोर लेयर फोल्ड करेंगे। इस बार हम लंबाई ज़्यादा रखेंगे क्योंकि हम फ्रिल की लंबाई बढ़ाएंगे, लेकिन जो फिटिंग वाली गोलाई है वह हम वही रखेंगे। इसलिए हमने छोटी वाली फ्रिल में भी फिटिंग की गोलाई की कटिंग नहीं की है। अब हम इसमें इस कॉर्नर से उस कॉर्नर की लंबाई नापेंगे। तो यहाँ पर हम लंबाई रख रहे हैं ग्यारह इंच और जो छोटी वाली फ्रिल में कॉर्नर से जब हमने लंबाई नापी थी तो वो लंबाई थी नौ इंच, मतलब कि बड़ी वाली फ्रिल दो इंच लंबी है। अब हम इसकी गोलाई की कटिंग कर लेंगे और जो फिटिंग वाली गोलाई है उसकी कटिंग करने के लिए हम छोटी वाली फ्रिल को इसके ऊपर रखकर दोनों की गोलाई साथ में कट कर लेंगे। और हमने इसका निशान पहले ही छोटी वाली फ्रिल पर लगा लिया था। दोनों फ्रिल में गोलाई की कटिंग करने के बाद आप देख सकते हो कि जब ये स्लीव से जुड़ेगी तो कैसी दिखेगी। तो चलिए अब हम स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले छोटी वाली फ्रिल को फोल्ड करेंगे। अगर आप चाहो तो पीकू भी करवा सकते हो। हम फ्रिल को पहले एक बार फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हम इसे डबल फोल्ड करेंगे। यहाँ पर दो बार फोल्ड करने से फिनिशिंग अच्छी आती है और जो हम फोल्ड करते हैं वो भी पतली पतली फोल्ड होती है। डबल बार फोल्ड करने से इसका लुक पीकू जैसा ही आता है। इसी तरीके से हम दोनों फ्रिल को फोल्ड कर लेंगे। आप देख सकते हो कि फोल्ड होने के बाद फ्रिल कितनी अच्छी दिख रही है। इसी तरीके से हम बड़ी वाली फ्रिल को भी फोल्ड कर लेंगे। इसे भी हम डबल बार फोल्ड करेंगे। बड़ी वाली दोनों फ्रिल को फोल्ड करने के बाद अब हम इन्हें स्लीव से अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हम स्लीव्स के बीच वाले हिस्से पर कट लगाएंगे और फ्रिल के भी बीच वाले हिस्से पर कट लगाएंगे। अब हम पहले छोटी वाली फ्रिल को अटैच करेंगे और जो सेंटर वाला कट है वो हम दोनों का एक सीध में रखेंगे। छोटी वाली फ्रिल को अटैच करने के बाद हम बड़ी वाली फ्रिल को लेंगे और उसके भी सेंटर वाले हिस्से पर कट लगाएंगे और फिर उसको भी कट से कट मिलाकर सिलाई लगा देंगे।
और इसी तरीके से दोनों फ्रिल को अटैच कर देंगे और उसके बाद हम अब फ्रिल पर ऊपर से डबल सिलाई करेंगे ताकि हमारी फ्रिल की सिलाई सेट हो जाए और स्लीव्स में भी फिनिशिंग आए। अब हम फ्रिल में फिटिंग की सिलाई लगाकर दिखाएंगे। तो फिटिंग की सिलाई लगाते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि छोटी वाली फ्रिल में सल ना आए और ना ही वो अंदर की तरफ मुड़ जाए, इसलिए उससे जब हम सिलाई लगाए तो दोनों उसके किनारे बराबर हो और जहाँ से हमने फ्रिल अटैच की है वहाँ पर भी सिलाई बराबर हो। आप देख सकते हो कि बनने के बाद स्लीव्स कितनी सुंदर दिख रही है।